नमस्कार, Pushp Lata kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ lauki ka rayta। तो देर ना करते हम प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। उसके लिए मैंने एक लौकी ले रखी हूँ। एक लौकी का मुझे आधा हिस्सा ही चाहिए। तो चलिए मैं आधा हिस्सा लौकी का छील लेती हूँ। आगे साइड का हिस्सा ही मैं छीलूँगी। और मैंने छील के तैयार कर ली, इसको मैंने धुल भी ली हूँ। और इसको अब मैं कद्दूकस कर लेती हूँ। और कद्दूकस करके मैंने तैयार कर ली, आप इसे देख सकते हैं। और भगोना मैंने पहले से रख दिया था, पानी डाल के उसमें मैंने एक छोटा चम्मच चीनी डाल दी हूँ। और अब इसमें मैंने जो कद्दूकस करी थी उस लौकी को मैं डाल दूँगी। और डाल करके एक उबाल आ जाने के बाद तो लौकी मैं बंद कर दूँगी। और आप देख सकते हैं उबाल आ चुका, अब इसको मैंने बंद कर दी। और जो दही है मैंने इसको अच्छी तरह से फेंट लेती हूँ। और आप देख सकते हैं दही को मैंने अच्छी तरह से फेंट ली हूँ। और अब इसमें मैं एक गिलास दूध डाल करके मिला लेती हूँ। और दूध डाल के भी मैं मिला ली। अब जो लौकी थी हमने उबाल के रखे थे उसको इसमें हम मिला लेंगे। और आप देख सकते हैं इसीलिए मैंने चीनी डाली थी, इसका कलर बहुत ही अच्छा बना रहेगा, काला नहीं पड़ता है। आप कलर इसका देख ही सकते हैं। अब इसको मैं मिला लेती हूँ। इसमें मैंने दो तीन पिंच ही डेली यूज़ करने वाला नमक डाल दी हूँ। और इसमें मैं छोटा चम्मच चीनी डाल दी हूँ। और एक पिंच मैंने काला नमक डाल दी हूँ, इससे टेस्ट और अच्छा आएगा। और डालकर इसे मैं अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। अब इसमें मैं दो तीन टुकड़े आइस क्यूब डाल दी हूँ, इसको भी मैं मिला लेती हूँ। और अब इसे मैं तड़का तैयार कर लेती हूँ। बहुत ज़रा सा मैं रिफाइंड डाली हूँ। और एक पिंच मैंने इसमें हींग डाल दी हूँ। एक छोटा चम्मच मैंने इसमें जीरा डाली हूँ। एक छोटा चम्मच का आधा हिस्सा जीरा डाली हूँ मैं।
और बस कड़ी पत्ता मैं डाल दी हूँ। और अब मैंने जो rayta तैयार किया था इसको एक बाउल में मैं निकाल लेती हूँ। और तड़का ठंडा होने के बाद मैं इसमें डालूँगी। और आप देख सकते हैं तड़का ठंडा हो चुका है। अब इसमें मैं डाल लूँगी और डाल के मैं मिला लेती हूँ। और आप इसका थिकनेस भी देख सकते हैं। मुझे बस ऐसा ही इसका थिकनेस चाहिए था रायते का, न ज़्यादा मोटा न ज़्यादा पतला। आप नज़दीक से देख सकते हैं। आप नज़दीक से एक बार देख लीजिए। अगर आपको ये rayta की recipe पसंद आती है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। अगर कोई कमियां हैं तो कमेंट करके बताइए। फिर मिलते हैं अगली recipe के साथ। नमस्कार।